Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel. My name is Luxmi Shanker. ChatGPT को यूज़ करके आज हम लोग देखेंगे कि कैसे SocialMediaMarketing means like हो लिंक्डइन हो, Facebook, Twitter, पिंटरेस्ट या ऐसे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है पे कैसे हम लोग अपने कंटेंट को, सपोज that आपने कोई भी कंटेंट डेवलप किया हुआ है, वो चाहे किसी भी टॉपिक पे हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैं आज टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूँ उसी पे आपका हो, आपका टॉपिक, आपका कीवर्ड कोई भी हो सकता है। तो बस जो मैंने फॉर्मेट यहाँ पर लिया हुआ है, जो प्रॉम्प्ट्स मैं यूज़ करूँगा उन प्रॉम्प्ट्स के जगह पे आपको अपने कीवर्ड्स को रखना है और आप अपने कीवर्ड को रखते ही ChatGPT से सोशल मीडिया जितने भी लिंक्डइन, Facebook या Twitter ऐसे हैं, इस पे कैसे आप एक पीस कंटेंट, यानी जो भी आपने कंटेंट डेवलप किया है, जो भी कंटेंट, जो भी कीवर्ड पे आपने ब्लॉग पोस्ट राइट किया या वीडियो बनाया है, उसी सेम कंटेंट को कैसे आप ट्रैफिक को अपने वेबसाइट पर बढ़ाने के लिए कैसे ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स तक आप पहुंच पाए, उसके लिए आप ChatGPT को यूज़ करके कैसे कंटेंट राइट करा सकते हैं और different different social media platform पे उसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो भी यहाँ पर, अ, मैं यूज़ करूँगा कीवर्ड, मैंने लिया है keyword on page and off page SEO पे, मतलब ब्लॉग राइट किए हुए हैं और उसको बेस बना के मैं ये सारा चीज़ करूँगा। लेकिन आपका कोई भी कीवर्ड हो सकता है, वो चाहे सपोज that आपने पीपीसी पे बनाया हो या वीडियो एडिटिंग पे कोई ब्लॉग राइट किया हुआ हो, या suppose that e commerce SEO पे आपने कोई ब्लॉग राइट किया हुआ हो या वीडियो कंटेंट बनाया हो, तो ये सारे टाइप के, यानी किसी भी टाइप के कंटेंट पे, किसी भी टाइप के कीवर्ड पे इजीली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सिमिलर फॉर्मेट होगा, सिंपल यही प्रॉम्प्ट को कॉपी पेस्ट करना है और वहां पे अपने कीवर्ड को यूज करना है। मैं जितना भी ChatGPT के जितने भी वीडियोस बना रहा हूँ, जितने भी सेशन हो रहे हैं, वो सारे ChatGPT के प्रॉम्प्ट्स को मैं अपने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दे रहा हूँ। तो वहां पे आप सारे प्रॉम्प्ट्स मिल जाएंगे, सिंपली कॉपी करना है, पेस्ट करके अपने अकॉर्डिंग कीवर्ड को डाल के यूज करना है। तो यहाँ पर हम लोग जो यूज करेंगे सबसे पहले तो एक जो भी पीस ऑफ कंटेंट है, यानी जिस भी कीवर्ड को आपने डिसाइड किया है उसको देखेंगे कैसे सोशल मीडिया पे, डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया पे उसी, अ, कंटेंट को यूज करके कैसे और लोगों तक रीच करेंगे आप। Next one is Twitter thread. Twitter का आप लोगों को मालूम है Twitter बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो Twitter पे कैसे आप अपने कंटेंट को, मतलब एक ढंग से उस कंटेंट को आप रिप्रेजेंट भी कर दें जिससे कि यूज़र को समझ में भी आ जाए कि हाँ आपका कंटेंट किससे रिलेटेड हो, और वो वहाँ से जो मेन आप वीडियो का या अपने वेबसाइट का लिंक देंगे वो वहाँ से क्लिक करके आपके मेन वेबसाइट या वीडियो पे चला जाए। उसके बाद हम लोग जो भी post social media post for recent blog post based on keyword, जो भी आपने अभी रिसेंट में कोई ब्लॉग पोस्ट बनाया है उसके कीवर्ड के बेसिस पे कैसे सोशल मीडिया पे आप इंटरेक्ट करेंगे उस चीज़ को डिस्कस करेंगे। Social media post ideas for my brand, जो आपका ब्रांड है उसको कैसे सोशल मीडिया पे यूज करेंगे। Social media post and images idea, मतलब आपका जो कंटेंट है उससे रिलेटेड क्या-क्या इमेजेज या वीडियो और आप बना सकते हैं और सोशल मीडिया पे डाल सकते हैं, उसको डिस्कस करेंगे। एंड YouTube टाइटल, मतलब सपोज that आपने ब्लॉग पोस्ट राइट किया हुआ है और उसी चीज को वही सेम कीवर्ड को यूज करके आपको यूट्यूब पे वीडियो बनाना है, तो कैसे टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग, हैशटैग, कैसे सारी चीजें ChatGPT से राइट करवा सकते हैं। और उसके बाद लास्ट में हम लोग देखेंगे कि SocialMediaCalendar में सपोज दैट आप कोई भी कीवर्ड जो डिसाइड किए हैं उस पे पूरे मंथ का एक कैलेंडर बनाना चाहते हैं ChatGPT से, यानी लाइक फर्स्ट दिसंबर को ये पर्टिकुलर टॉपिक पे आपका वीडियो जाएगा या कंटेंट जाएगा, सेकंड को इस पे, थर्ड को इस पे, तो पूरे मंथ का प्लानिंग, पूरा कैलेंडर ये ChatGPT बना करके दे देगा। तो इन सारी चीज़ों के लिए प्रॉम्प्ट राइट करेंगे और उसके बाद से ChatGPT से देखते हैं कि आउटपुट कैसे आता है। तो सबसे पहला जो हम लोग अभी करने जा रहे हैं different social media post for one piece of content. तो इसके लिए मैंने ये प्रॉम्प्ट राइट किया है। I have created a video and matching blog post guiding on the ins and outs of on page and off page SEO for website. On page SEO concentrate on, यानी जो भी आपने कीवर्ड, मेरा कीवर्ड क्या है, on page and off page SEO for website. अब उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बताना होगा जिससे कि ChatGPT उस चीज को अंडरस्टैंड कर सके। तो मैंने यहाँ पे लिखा है on page SEO concentrates on optimizing elements with your control while off page SEO centers around enhancing your domain authority. इसके बाद यहाँ पे मैंने ये राइट किया you are an expert copywriter, यानी अभी ChatGPT को बोल रहे हैं कि, uh, you should act as an copywriter, आप एक्ट करो। You speak in an active voice. ये सारे हम लोग जो ये राइट कर रहे हैं ये सारा ChatGPT को इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं। You are an expert at social media marketing and you write in the second person. Use the information above, यानी जो अभी ये इंफॉर्मेशन ऊपर दिए हुए हैं, and use everything you know about on page and off page SEO to come up with 5 unique social media post. आप ये 5 यूनिक सोशल मीडिया पोस्ट को 10 भी कर सकते हैं, 15 भी कर सकते हैं, जैसी आपके राइट करना हो वैसे। तो 5 unique social media post that I can publish where I talk about benefits of on page SEO and off page SEO and link to my account. इस तरीके से जब आप डिटेल में ChatGPT को कोई भी कॉन्टेक्स्ट देते हैं तो रिजल्ट इससे अच्छा आता है, सही आता है, आपको ज़्यादा डिटेल में चीज़ें आती हैं। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, सिंपली इसको चलते हैं ChatGPT में, ChatGPT में न्यू चैट पे आ जाते हैं और यहाँ पर सिंपली इसको पेस्ट कर देते हैं। तो पेस्ट करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा ये टाइम लेगा। मैंने पहले भी, अ, लास्ट वीडियो में बताया था कि मैंने दो एक्सटेंशन इसके लिए यूज़ किया है, आप लोग भी वो दो एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हैं, A I P R M and web chat. ये दोनों से ये होता है कि ए I P R M के थ्रू बहुत सारे ऐसे मार्केटिंग से रिलेटेड, SEO से रिलेटेड या बहुत सारे उन्होंने प्रॉम्प्ट दिया हुआ है जिसके थ्रू आप कर सकते हैं। और वेब चैट इसलिए यूज़ करते हैं कि ChatGPT अपडेटेड नहीं है तो इससे अपडेटेड डेटा, यानी ये क्या करता है, गूगल पे जाता है और वेब पे जाके वेब पेजेस पे सर्च करता है और वहाँ से डेटा आपको देता है। तो आप देखो, इसे मैंने बोला था 5 यूनिक social media post देने के लिए that I can publish where I talk about benefits of on page and off page SEO. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे 5 दे दिया है ideas, maximize control with on page SEO, optimize your sites, content structure to boost visibility and user experience, take charge, uh, of your ranking, amplify your authority through off-page SEO, why on-page SEO, unleash your website potential, off-page SEO, the backlink advantage, achieve SEO harmony on-page and off-page unit. ये, अब यहाँ पर आपको ये 5, आ, यूनिक social media post दे दिया जिसको कि आप इसको शेयर कर सकते हैं social media post पे, सोशल मीडिया पे जा करके। और देखते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट जो इसका टॉपिक है TwitterThreads, यानी Twitter पे हमें इसी टॉपिक को इसी कीवर्ड पे बेस होना चाहिए और Twitter पे आपको कोई पोस्टिंग करनी है तो उसको कैसे राइट कर, मैंने प्रॉम्प्ट राइट किया, you are an expert copywriter, same वही चीज, you speak in an active voice, you are an expert at social media marketing and you write in the second person. यहाँ से स्टार्ट होता है, I want to publish 4 part Twitter thread about on page SEO and off page SEO। इसमें स्पेसिफिकली मैंने बताया है कि थर्ड पार्ट में I will be linking to my on page SEO video tutorial and in fourth video, fourth video में I will be linking off page SEO। तो आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने प्रॉपरली इसको बताया है कि थर्ड में ऑन पेज SEO ट्यूटोरियल मेरा लिंक होना चाहिए, फोर्थ पेज में ऑफ पेज होना चाहिए। Now suggest a compelling 4 part Twitter thread about on page and off page SEO where reach, uh, where each part of the thread Tells website owners how on-page SEO and off-page SEO techniques will be helpful for their website ranking and make sure the third and fourth part are focused on my video. तो इससे ये बेनिफिट होता है, आप जब डिटेल में बताते हैं, यहाँ पे सिंपली मैं आया न्यू चैट पे और आकर करके एक प्रॉम्प्ट मैंने ChatGPT को दे दिया। जब डिटेल में आप बताते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग एक कंटेंट भी देता है। अब जैसे मैंने बोला इसको कि फोर पार्ट में ये जो Twitter पे मुझे राइट करना है फोर पार्ट में डिवाइड करके दो। थर्ड पार्ट में मैंने बोला स्पेसिफिकली कि ये ऑन पेज बेस्ड होना चाहिए और वहां पर लिंक करने के लिए होना चाहिए जो मैंने ट्यूटोरियल ऑलरेडी बनाया है, और फोर्थ पार्ट में ऑफ पेज का होना चाहिए। तो ये आप देखो एग्जैक्टली वैसे ही दे रहा है पार्ट वन पार्ट टू। तो पार्ट वन में क्या दिया, इंट्रोडक्शन दे रहा है, boost your website visibility and ranking with powerful SEO strategy. Part two में यहाँ पे लिख रहा है on page SEO essential. Part three आप देखो ऑन पेज मास्टरी, यहाँ पर आपको लिंक के लिए भी दे दिया कि यहाँ पर आप अपने ट्यूटोरियल का लिंक यूज कर सकते हैं। एंड पार्ट फोर्थ में ऑफ पेज का पूरा इम्पैक्ट दिया है और उसके बारे में दो तीन लाइन राइट भी किया। It's not just about your website, off page SEO matters too. Explore techniques like social media marketing and influencer outreach. Your off page SEO video tutorial awaits, discover the power beyond your site. और यहाँ पर आप अपने वीडियो का लिंक दे सकते हैं। इस तरीके से एक, आ, मतलब सेकंड हम लोगों ने देख लिया Twitter thread. Now third one is social media post for recent blog post based on keywords. यानी इसमें हम लोग इसको कीवर्ड देंगे और उसके बेसिस पे बोलेंगे ब्लॉग पोस्ट, मतलब इससे जो एबव कीवर्ड्स होंगे यानी जो कीवर्ड दे रहे हैं उसके बेसिस पे सोशल मीडिया पोस्ट को राइट करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने जो कीवर्ड्स लिया है वो ऑन पेज से रिलेटेड है, like title tag, meta description, header tag, keyword in URL, image optimization, formatting, EAT signal content. अब इससे मैंने बोला है सेम वही line, you are an expert copywriter यहाँ तक। अब यहाँ से for each of the above keywords suggest one social media post, यानी ये जितने भी अभी ऊपर एट टेन बताए हैं इस पे एक मतलब हर एक पे suggest one social media post and each social media post will have a link to the relevant blog post for each keyword. Means ये एक एक के बारे में तो राइट ही करे, इसके अलावा यहाँ पर लिंक भी करने के लिए दे जहाँ पर कि अपने वीडियो का या अपने वेबसाइट के पेज को लिंक कर सकते हैं। Make sure the post on social media are unique and make use of keywords to convince user to click through to my blog article in order to learn more. तो सिंपली इसको यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं इस प्रॉम्प्ट को और न्यू चैट पे जाते हैं और इसको यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट देते हैं। तो इस केस में क्या हुआ कि हमने कीवर्ड ऑलरेडी दे दिया। तो कीवर्ड जब आप देते हैं तो उससे बेस्ट रिजल्ट आप विदाउट कीवर्ड भी ChatGPT से पूछ सकते हैं कि सपोज that कि ऑन पेज से रिलेटेड जो कीवर्ड्स होते हैं उन पे राइट करें, लेकिन आप जो ब्लॉग पोस्ट राइट किए हैं, आप जो वीडियो बनाए हैं, तो आपको ज़्यादा आइडिया है कि आपने किन कीवर्ड्स पे बनाया है। तो वो कीवर्ड्स देके यदि उस पर प्रॉम्प्ट देंगे राइट करने को तो वो ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर इतने सारे कीवर्ड्स दिया और इसको बोला तो इसने राइट किया like title tag, Craft compelling title tag that grab attention, boost your SEO and click through roads, uh, rates by learning the art of creating captivating title tag. और यहाँ पर आप उसके लिंक को भी दे सकते हैं जो भी आपने लिंक वीडियो या ब्लॉग पोस्ट में राइट किया है। मेटा डिस्क्रिप्शन आप दे सकते हैं, हेडर टैग के लिए दिया हुआ है, कीवर्ड इन यूआरएल उसके बारे में, image optimization, format text, internal and external link, canonical tag, EAT signal and content. तो देखा हमने जो आपने कीवर्ड्स दिया था उसकी बेसिस पे सोशल मीडिया पोस्ट कैसे आप राइट कर सकते हैं, इसने यहाँ पे दे दिया। सिंपली आप इसी चीज को यूज करके कॉपी पेस्ट करके डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया पे आप इसको पोस्ट करेंगे तो आपकी ट्रैफिक बहुत ज्यादा इससे बढ़ती है। Next fourth one, fourth one is social media post ideas for my brand. तो इसके लिए मैंने राइट किया है, I have a blog post that teaches on page and off page SEO technique. आप सिंपली यहीं पे आप अपना कीवर्ड यूज कर दीजिए, जो भी आपका किसी भी चीज से रिलेटेड, सपोज that आपका है कि मतलब how to travel in train, how to travel in airplane, जो भी है आपको सिंपली यहाँ पे डालना है, how to edit video, इस पे यदि आपने ब्लॉग राइट किया उस पे भी आप ये कर सकते हैं। सिंपली अपना आप कीवर्ड यूज कर दीजिए। So on page and off page SEO techniques to new website owners. For example, I have a blog that shows users how to write title tag and meta description, why H1 is uh, important, when to use canonical tag. My target market is, यहाँ पर आपको टारगेट मार्केट बताना होगा, जो भी चीज़ से रिलेटेड है आपको उससे रिलेटेड बना बताना होगा। जैसे ट्रेवल से रिलेटेड है तो ट्रेवल से रिलेटेड बताना होगा, यदि सपोज that आपका कुछ खाने से रिलेटेड है तो आपको खाने से रिलेटेड बताना हो। तो यहाँ पर आप बताएंगे कि टारगेट ऑडियंस, टारगेट मार्केट क्या है। My target market is new website owners who are learning how to use on-page SEO techniques while building a new website. You are an expert at social media marketing and you know how to grow followers on all of the top social media channels. I want to use these social media ideas consistently so I can grow my followers.
Assume I will be posting content on YouTube, Pinterest, Instagram, Facebook and Twitter. यहाँ पे मैंने सोशल मीडिया को भी मेंशन कर दिया कि इन इन सोशल मीडिया पे मुझे पोस्ट करना है, इससे on page and off page SEO से रिलेटेड। तो इसको देने ये सिंपली ये कमांड आप भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, उसमें अपने कीवर्ड्स को डालिए और उसके अकॉर्डिंग जो भी आपका टारगेट मार्केट है उसको मेंशन कीजिए। आपको किन किन सोशल मीडिया पर राइट करना है, किस पे पोस्ट करना है, उसको मेंशन कर दीजिए। तो इससे ChatGPT से बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। तो आप सोचो, मतलब एक कंटेंट जो आपने एक बार बना दिया उसी के थ्रू कैसे आपको डिफरेंट डिफरेंट चैनल से ट्रैफिक ज़्यादा मिल सकता है। तो इसने राइट किया है like creating engaging visual content on YouTube, utilize Pinterest for infographics, share bite size tips on Instagram, Facebook for in depth guides, Twitter for daily SEO tips. अब next one is, fifth one is social media post and image ideas. आपके पास कंटेंट है, आपने वीडियो के फॉर्मेट में, ब्लॉग के फॉर्मेट में कंटेंट बनाया है, लेकिन उससे आप इमेज का आइडिया ले सकते हैं ChatGPT से और बहुत सारे इमेजेस आप जनरेट करके या बना करके डाल सकते हैं जिससे ऑडियंस आपकी वेबसाइट या वीडियो पे आ सकती है। Like I have created a video and a matching blog post guiding on the ins and outs of off page and on page SEO. On page SEO concentrate on optimizing elements within your control. ये मैंने मतलब ऑन पेज ऑफ पेज के बारे में थोड़ा सा बताया है। अब यहाँ पे मैंने वही सेम लिखा है, you are an expert copywriter. अब यहाँ से मैं पूछ रहा हूँ यूज द इंफॉर्मेशन एबव, यानी ये जो मैंने अभी ऊपर बताया है, and use everything you know about on page and off page SEO to come up with 3 social media. आप जितना चाहें उतना यहाँ पर यूज कर सकते हैं। मैंने 3 यहाँ पे मेंशन किया है। 3 social media post for LinkedIn, 3 social media post for Twitter, 3 social media for Instagram and 3 social media post for Facebook. इस पे मैंने स्पेसिफाई कर दिया। आप भी जितना चाहिए, 5 पोस्ट चाहिए ईच के लिए तो उतना मेंशन कर दीजिए, 10 चाहिए 10 मेंशन कर दीजिए। Now suggest 7 unique images ideas for the post that will be helpful to my audience. तो इससे रिलेटेड इमेजेस इससे ChatGPT से बोल रहे हैं राइट करने को, देने को, जिससे कि उस टाइप के इमेजेस आप क्रिएट कर सकते हैं और उसको डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं और वहाँ से आपको ट्रैफिक मिल सकता है। तो ये अभी कमांड मैंने दिया। अब इस पे आप देखो, elevate your website performance with on page and off page SEO mastery, LinkedIn post. तो ये सबका अलग अलग दे रहा है क्योंकि मैंने डिफरेंट डिफरेंट पूछा था और हर एक के लिए थ्री पोस्ट पूछा था। तो ये आप देखो लिंक्डइन पोस्ट के लिए इसने थ्री दे दिया। क्या दे रहा है? Master on page SEO, boost your domain authority, ready to domain dominate SEO. तो लिंक्डइन के लिए इसने थ्री दे दिया, ऐसे ही Twitter के लिए दे दिया, फिर Instagram के लिए like on page SEO, elevate your website, ready to conquer the digital landscape, फिर Facebook के लिए दे दिया यहाँ पर, फिर इमेज आइडियाज आपको नीचे दे दिया है सबके लिए। Infographic showcasing on page SEO element, college and engaging content creating for off page SEO, visual comparison of website with and without SEO optimization, eye catching graphics, illustration, backlinks. तो यहाँ पर ये आइडिया दे दिया कि किस टाइप के आप इन्फोग्राफिक्स और इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। तो सिंपली आप भी अपने टॉपिक या कीवर्ड पे इससे आइडिया ले सकते हैं और ये आपको वैसा आइडिया दे देगा। Sixth one is YouTube title. Means आपने जो कंटेंट बनाया है, सपोज दैट आपने कोई यूट्यूब पे वीडियो बनाया है डालने के लिए या पहले कोई कंटेंट ब्लॉग पोस्ट किया है और उसको वीडियो बनाना चाह रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पे कैसे YouTube titles, description, tag and hashtag आप जनरेट करा सकते हैं। ये जो मैंने ये मैं शेयर कर रहा हूँ यूट्यूब के किसी भी टाइप के वीडियो के लिए, जो जिस भी टाइप का आप वीडियो क्रिएट करते हैं यूट्यूब पे, सिंपली आपको अपना कीवर्ड यहाँ पे यूज करना है और इसको कॉपी पेस्ट करके आप ChatGPT को दे देंगे और आपके अकॉर्डिंग ये title, meta description, tags, hashtags जो भी यूट्यूब के में यूज करते हैं वो सारी डिटेल्स ChatGPT बहुत अच्छे तरीके से आपको दे सकता है। और सिंपली आप कंटेंट क्रिएट करिए और इसका यूज कर करके, यानी ये मेटा डिस्क्रिप्शन, टाइटल सबको यूज करके आप बहुत अट्रैक्टिव, बहुत अच्छा वीडियो कंटेंट पोस्ट कर सकते हैं अपने यूट्यूब पर। तो जैसे मैंने दिया था, I just published a YouTube video that was on on page SEO and off page SEO tutorial. I showed people how to use on page and off page techniques to grow website traffic. You are an expert copywriter, voice MC. Suggest 5 unique YouTube titles I can use, suggest and suggest a 700 video और 700 word video description. जितना भी आपको लॉन्ग चाहिए उतना आप यहाँ दे सकते हैं, 700 या 1000 या 500 word. Suggest 10 YouTube tags and suggest 20 hashtags I can use that will be relevant to my वीडियो। अब इस पे देखो आप, master on page S E O, on page and off page SEO, boost your website traffic now, dive into the world of SEO, उसके बारे में दे दिया, SEO डोमिनेशन के बारे में दे दिया, secret revealed, on page and off page unleashed for explosive growth, SEO magic, then SEO mastery 101, on page and off page tactic, ये सारी चीज़ें यहाँ पर। अब देखो आप नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन, ये आपको यहाँ पर ये टाइटल दे दिया, अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दे दिया, what you will learn in this video, why, uh, watch, why means you need to watch this video। और यहाँ पर देखो आपको पूरा टैग्स जो मैंने बोला था कि 10 tags दे दो, 10 tags दे दिया, हैशटैग भी दे दिया। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल गया। आपने कंटेंट बनाया और उस कंटेंट के बेसिस पे इससे सारी चीज़ें राइट करवा लिया। सिंपली अब आपको YouTube पे अपना वीडियो अपलोड करना है, टाइटल इसको यूज, इस टाइटल को यूज़ करना है, मेटा डिस्क्रिप्शन, टैग्स, हैशटैग्स को यूज़ करके और आपको YouTube पे अपलोड कर देना है। Now last one is SocialMediaCalendar, यानी हमें एक कैलेंडर बनाना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिया है दिसंबर मंथ का, मैंने लिया है कि दिसंबर मंथ का फर्स्ट से लेके थर्टी तक का एक एक टॉपिक के लिए, लाइक फर्स्ट दिसंबर पे किस पे वीडियो या ब्लॉग बनाना है, सेकेंड दिसंबर को कैसे, तो ये पूरा प्लानिंग के साथ आप भी अपने कीवर्ड के बेस पे पूरे मंथ का कैलेंडर बना सकते हैं, ये राइट करवा सकते हैं ChatGPT से। तो मैंने राइट किया है, I have covered SEO course extensively on my blog post and I have blog post covering the most popular SEO techniques. For December 2023, I want to focus on providing my audience with unique SEO techniques content that covers the most popular topics related to SEO techniques. I want to highlight one SEO topic for each day. तो इस तरीके से आपको डिफाइन करना होता है कि मतलब डेली आप किस टॉपिक पे राइट करवाना चाह रहे हैं। In December and link to the corresponding page on my blog. You are an expert copywriter, why same line. Suggest a SocialMediaCalendar for December 2023 with a different SEO topic for every day in December. Output the social calendar in a table. तो ये टेबल के फॉर्मेट में दे देगा। तो इसको सिंपली प्रॉम्प्ट को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, न्यू चैट पे आते हैं और न्यू चैट पे आने के बाद इस प्रॉम्प्ट को कॉपी पेस्ट कर देना है। अब हमें पूरा ये दिसंबर मंथ का जो मैंने कीवर्ड दिया है उसके बेसिस पे पूरा टेबुलर के फॉर्मेट में पर डे का दे देगा कि फर्स्ट दिसंबर सेकेंड दिसंबर डेली क्या आपको करना चाहिए। तो इस तरीके से ये यहाँ पर आप, आप देख सकते हो कि इसका आउटपुट आप देखो, मैंने यही प्रॉम्प्ट कॉपी पेस्ट किया था और यहाँ पर आउटपुट में आप देखो यहाँ डेट दे दिया, social topic, social media copy and blog का लिंक, पूरा आपको फॉर्मेट यहाँ पे मिल गया कि मतलब फर्स्ट दिसंबर को आपको क्या करना है, सेकेंड दिसंबर को क्या करना है। आप देखो जैसे यहाँ पे फर्स्ट दिसंबर को दे रहा है अनटैप्ड कीवर्ड्स ऑन रेडिट, और सोशल मीडिया कॉपी में लिख रहा है discover the hidden games on Reddit for SEO success. फिर सेकेंड दिसंबर को एडवांस SEO टेक्निक, थर्ड दिसंबर को एंटिटी बेस्ड SEO, फोर्थ दिसंबर को कन्वर्सेशनल क्वेरीज। देन ऐसे ही आप देखो मतलब इंटरनल लिंकिंग 11 दिसंबर को दे रहा है, then, uh, SEO trends in 2023, 18 दिसंबर को फीचर स्निपेट्स, देन, uh, 23 दिसंबर को SEO audit checklist and 28 दिसंबर को दे रहा है SEO केस स्टडीज। तो इस तरीके से यहाँ पर देखो आपको हर एक चीज यहाँ पे दे दे रहा है, मतलब टैग्स भी दे दिया, हैशटैग दे दिया, और किस टॉपिक पे मतलब आपको किस डेट को राइट करना है ब्लॉग पोस्ट या वीडियो बनाना है। तो इस तरीके से पूरे मंथ का आपके पास कैलेंडर होगा और उसके अकॉर्डिंग आप पूरे मंथ का स्ट्रेटजी बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपके पास यदि कोई भी कंटेंट है, जो भी कंटेंट जिस भी टॉपिक पे है कंटेंट, वो कंटेंट को यूज करके आप इस तरीके से सोशल मीडिया को यूज करके वहां से ट्रैफिक ला सकते हैं। तो ये एक ही कंटेंट को कैसे मल्टीपल तरीके से यूज करना है, आई होप इस वीडियो में आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक को। Thank you, thanks for watching.